Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शैलजा और आप सभी का स्वागत है मेरे कुकिंग चैनल ट्रीट्स 26 में। आज मैं बनाने जा रही हूं Chicken Pulaw. पुलाव तो आपने बहुत बार खाया होगा, लेकिन इस रेसिपी की बात ही कुछ अलग है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मैं गारंटी देती हूँ आपको ये डिश बहुत पसंद आएगी। तो बिना किसी देर किए इसे बनाने की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक बॉल और एक कटोरी मैंने बासमती चावल लिया है। तो इसे एक घंटे के लिए मुझे भिंगा करके रखना है। तो चावल मैंने बोल में डाल दिया है फ्रेंड्स और पानी भी डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे दूसरा बॉल ले रही हूँ और एक चम्मच मैंने दही डाल दिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। उसके बाद मैं डाल रही हूँ उसमें एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, दो चम्मच मैं डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। उसके बाद फ्रेंड्स इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब नींबू का रस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर ज़रूरत पड़े फ्रेंड्स तो एक से दो चम्मच आप पानी डाल दीजिए। तो यहाँ पे मसाला तैयार हो चुका है और सारे बोनलेस चिकन के पीसेस को मैंने बोल में डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करके करीब एक घंटे के लिए रखना है फ्रेंड्स। अगर आपके पास टाइम है तो आप एक घंटे से ज़्यादा इसे रख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया एक मिक्सिंग जार, इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ लहसुन, अदरक, धनिया और एक टमाटर और थोड़ा सा पानी डाल करके इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हरा पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है जिसे हमें पुलाव में डालना है। इसे अलग करके रख लेते हैं। अब मैंने कढ़ाई को चूल्हे पर चढ़ा दिया है और इसमें डाल दिया रिफाइंड ऑयल। अब मैरिनेटेड चिकन के पीसेस को मैं एक एक करके कढ़ाई में डाल रही हूँ। तो तीन से चार मिनट के लिए आप इसे लो फ्लेम पर इसी तरह से पका लें फ्रेंड्स। उसके बाद आप धीरे धीरे करके चिकन के पीसेस को पलट सकते हैं। तुरंत आप चिकन के पीसेस को ना पलटें, नहीं तो मसाला कढ़ाई में चिपकने लगेगा। तो जैसा मैं कर रही हूँ फ्रेंड्स उसी तरह से आपको कर लेना है। ये देखिए, अब सारे चिकन के पीसेस को मैंने पलट लिया है। अब ढक्कन लगा करके इसे मैं लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो चुके हैं। चिकन थोड़ा सा पक चुका है, लेकिन अभी भी पूरी तरह से ये कुक नहीं हुआ है। तो मैं इसे फिर से लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए ढक्कन लगा करके पकने के लिए छोड़ दे रही हूँ। तो 15 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, चिकन 20 से 25 मिनट के बीच में पककर तैयार हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसमें बहुत अच्छा गोल्डन कलर भी आ चुका है। अब मैं इसे कढ़ाई से निकाल ले रही हूँ और इसी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ कुछ काजू और काजू को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन में कर लूँगी। बहुत ज़्यादा इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है फ्रेंड्स। तो दो से तीन मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं कढ़ाई से इसे निकाल ले रही हूँ और इसी कढ़ाई में मैंने डाल दिया है खड़े Garam Masala. इसे 10 सेकंड के लिए भून लेते हैं।
तो यहाँ पे खड़े Garam Masala अच्छे से भुन चुके हैं फ्रेंड्स। अब हमने जो मिक्सिंग जार में मिश्रण तैयार किया था उसे मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ। तो इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसमें अच्छा उबाल ना आने लगे। इसे मैंने दो से तीन मिनट के लिए चला लिया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ ज़ीरा पाउडर। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मसाले में मिला लेना है। तो मसाला भुन चुका है फ्रेंड्स। अब मैं डाल रही हूँ इसमें भिंगाए हुए बासमती चावल। तो सारे चावल को मैंने डाल दिया है। तो पुलाव बनाते समय फ्रेंड्स चावल को जिस तरह से भूना जाता है आप उसी तरह से मसाले के साथ चावल को भून लीजिए। तो दो से तीन मिनट के बाद यहाँ पे मसाला जो है चावल में अच्छे से मिल गया है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गर्म पानी। तो मैंने ठंडा पानी का इस्तेमाल नहीं किया, आप देख सकते हैं। गर्म पानी में डाल रही हूँ और एक उंगली ऊपर तक आपको इसमें पानी डालना है। तो पानी का क्वांटिटी आप इसमें देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पानी इसमें ना डालें, नहीं तो पुलाव गीला हो जाएगा। में अच्छा उबाल आने लगा है। अब मैं इसे ढक्कन ढक करके मीडियम फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए पका लूँगी। तो यहाँ मैंने ढक्कन ढक दिया है और 15 मिनट के बाद मैं ढक्कन खोल करके देख रही हूँ। पुलाव हमारा बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। हमने पहले जो चिकन पका के रखा था उसे मैं पुलाव के ऊपर डाल रही हूँ। तो इस तरह से एक एक करके चिकन के पीसेस को मैंने यहाँ पे डाल दिया है और काजू जो हमने फ्राई किया था उसे मैं बीच में डाल रही हूँ और थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने चॉप्ड करके रखा था उसे मैं ऊपर से डाल रही हूँ। तो तैयार हो चुका है फ्रेंड्स हमारा चिकन पुलाव। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें डालने के बाद मैं इसका ढक्कन लगा करके पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ दे रही हूँ फ्रेंड्स और फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। और पाँच मिनट के बाद चिकन पुलाव हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले। और आगे भी ऐसी टेस्टी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए bye and thank you for watching.